नमस्कार, NBC Hindi के खास कार्यक्रम रूबरू में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Kanak Mathur. इस खास कार्यक्रम में मैं आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलवाने जा रही हूं जो किसी पहचान की मोहताज नहीं है। जी हाँ, मैं आपसे बात कर रही हूँ Bollywood की बेहद फेमस और खूबसूरत एक्ट्रेस Priyanka Kothari की, जो पेशे से एक मॉडल हैं, एक्टर हैं, योगा टीचर हैं और एक Social Worker हैं। मैम, स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
Thank you so much, Kanak, and it's pleasure to meet you.
Thank you. Ma'am, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि Bollywood में आपने अपने करियर की शुरुआत कैसे की? स्कूल्स में जैसे सारे बच्चों को किसी को डॉक्टर बनना होता है, किसी को इंजीनियर बनना होता है, आपको एक एक्टर बनना था, तो इस पे आपके पेरेंट्स का क्या रिएक्शन था जब आपने उनको कहा कि मुझे एक्टर बनना है बड़े होके?
मुझे तो इतना ही पता है कि जब मुझे होश आया होगा उस दिन से मुझे एक्टर बनना था। तो आ, पहले तो जैसे टीवी पर देख के या दूसरों को just copy and because you want to become somebody like that, तो मैं बहुत ज़्यादा, मुझे जो बुक्स भी कॉलेज में, स्कूल में जो भी मुझे होमवर्क करने के लिए भी बुक्स और रजिस्टर्स मिलते थे, उस पर भी फिल्म स्टार्स के ही नाम ज़्यादा होते थे, होमवर्क कम होता था। Then I decided to become an actor one final day. My father was very skeptical, बहुत थोड़ा नाराज़ भी थे, लेकिन मेरी माँ का पूर्ण सपोर्ट मुझे मिला, जिसके कारण ही मैं बॉम्बे गई और बॉम्बे जाने के बाद में मैंने अपना जो ड्रीम था उसको मैंने परस्यू किया।
अच्छा प्रियंका जी, आप एक एक्टर हैं, मॉडल हैं, योगा टीचर हैं, इसके साथ साथ एक Social Worker भी हैं, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा Bollywood की एक हिट हीरोइन से लेकर Social Worker तक का?
मुझे लगता है कि ज़िंदगी जो है आपको हर मोड़ पे नए-नए एक्सपीरियंस, नई अपॉर्चुनिटीज़ हमेशा देती रहती है और मुझे हमेशा से कुछ ना कुछ अलग करने की इच्छा रहती थी। और ताकि पहले मैं सोचती थी कि अपनी जो फिल्म्स में कैसे काम किया जा सकता है, what is glamour, what are this things, कैसे एक इंसान, एक ही इंसान होता है फिर भी डॉक्टर बन सकता है, इंजीनियर भी बन सकता है, और अलग-अलग सारे कैरेक्टर, हाउसवाइफ और की व्हाटएवर फ्रेंड, सारे कैरेक्टर आपको मिल जाता है। तो मैं बहुत ज़्यादा उसकी तरफ इंक्लाइंड थी, फिल्म्स की तरफ।
करते करते एक दिन मुझे समझ आया कि नहीं, what I wanted to do वो मैंने एक्सपीरियंस किया, लेकिन अब जो मेरी असली पैशन है, असली पैशन मतलब ऐसा नहीं है कि वो असली पैशन नहीं था, but with time things keep on changing. तो मुझे लगा कि मैं जो अपना एक ट्रस्ट बनाना चाहती हूँ, फाउंडेशन बनाना चाहती हूँ, बहुत सारे लोगों को अपने साथ में जोड़ना चाहती हूँ, तो मैं उसके लिए उसकी तरफ चल पड़ी। एंड लकीली मेरे हस्बैंड ने मुझे बहुत सपोर्ट किया और उन्होंने ही मेरा फाउंडेशन मुझे बना के दिया।
ओके। प्रियंका जी, आपसे जानना चाहूँगी कि लगभग 32 फिल्मों में आपने काम किया है, जिसमें Bollywood से लेकर आ, साउथ की फिल्में शामिल हैं, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा Bollywood फिल्मों को लेकर?
मेरा एक्सपीरियंस तो मैं कहूँगी फिल्मों को लेके ही कह सकती हूँ। It's not about Bollywood film और टॉलीवुड फिल्म, because जब आप फिल्म करते हैं तो उस वक्त में वो फिल्म आपके लिए उतनी ही इम्पोर्टेंस रखती है। तो साउथ में मेरा सबसे ज़्यादा काम मैंने साउथ में ही किया। मेरी पहली फिल्म तमिल थी, तो मुझे बहुत ही मज़ा आया और Bollywood में भी सब बहुत बड़े-बड़े सितारों के साथ में भी काम करने का मुझे मौका मिला। So I am very thankful to almighty, I am very thankful कि जो भी मैं करना चाहती थी वो सारी चीज़ें मुझे करने का अपॉर्चुनिटी, एक मौका मिला और जिसको करके मुझे बहुत ही अच्छा लगा।
मैम, आप प्लीज़ हमारे दर्शकों को ये बताएं कि सरकार और आग मूवी में आपने अमिताभ बच्चन जी के साथ किया, इमरान हाशमी के साथ आपने the killer movie में काम किया। इतनी मतलब बड़ी हिट मूवी करने के बावजूद एक टाइम पे आपने लाइक Bollywood को कहा जाए आपने उससे दूरी बना ली, तो उस पर क्या कहना चाहेंगे?
पूरा ही क्विट कर दिया एक ही साथ में, क्योंकि मुझे याद आता है जब मैं यहाँ से गई थी दिल्ली से, तो मैंने अपनी मदर को यही कहा था कि मैं जा तो रही हूँ, लेकिन मैं जा इसलिए रही हूँ क्योंकि मुझे छोड़ना है।
जी।
मुझे लगता है कि because I have been always inclined and followed, मतलब जो मेरे दिल जो जिधर भी गाइड करते हैं, चाहे वो खिलाफ हो, करियर के खिलाफ हो या ज़िंदगी के खिलाफ, पता नहीं क्या, मैं हमेशा हृदय ओरिएंटेड इंसान ही रही हूँ। तो जब मैं गई उस वक्त मेरा पैशन था उसको जानने का कि क्या है, एक इंसान पाँच मिनट के अंदर दस अलग जोड़ी कपड़े में एक ही जगह पे कैसे दिख सकता है, कभी पेड़ के नीचे, एक मिनट के अंदर पहाड़ के ऊपर।
जी।
I did not, I was very innocent and naive.
तो मैं ये सब चीज़ों को एक्सपीरियंस करना चाहती थी। और मैं सच कहूँ तो मैं कभी भी अटैच नहीं थी, ना तो फेम से और ना ही मुझे लगता था कि करियर से। I was always like a child like innocent person जिसको कि सब कुछ जानना है, एक्सपीरियंस करना है। तो मैंने ये सब जाना, एक्सपीरियंस किया, उसके बाद में मुझे लगा कि नहीं, मेरे कुछ और भी सपने हैं। अगर मैं एक जगह पे रुक गई तो माना कि शायद मेरा फेम और बढ़ जाएगा या मैं as a personality, as a व्यक्तित्व लोगों के सामने बहुत निखर के आऊँगी।
जी।
लेकिन जो मेरी खुद की इच्छाएं हैं, हर इंसान, हर सोल इस धरती पे आता है कुछ ना कुछ अपने इरादों को पूरा करने के लिए, डिज़ायर्स को पूरा करने के लिए।
जी।
तो मुझे लगता है कि मैंने उस चीज़ को फॉलो करते हुए किसी चीज़ की परवाह नहीं की कि मुझे <laughs> क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। But I am very happy कि जो भी मैंने डिसीजंस लिए वो बहुत अच्छे लिए, because उसके बाद में मुझे योगा सीखने का मौका मिला, because मैं योगा को बहुत पसंद करती थी पहले से ही, बचपन से ही। फिर मेरा फाउंडेशन का work, then I got married and फिर I have a child also.
जी।
तो ये सारी चीज़ें जो है अलग-अलग, मैं ऐसी ही हूँ, बस इतना ही कह सकती हूँ। मैं ऐसा क्यों हूँ मुझे नहीं पता, but I am like this, I like to experience different things.
अच्छा मैम, आपने Bollywood के सुपरस्टार लाइक अमिताभ बच्चन जी के साथ काम किया है, तो उनके साथ काम करने का आपका कोई ऐसा किस्सा या एक्सपीरियंस जो आप हमारे दर्शकों के साथ शेयर करना चाहें, और उनके साथ काम करते वक्त आपको किस-किस टाइप की थोड़ी डिफ़िकल्टीज आई हों, वो प्लीज़ हमारे दर्शकों को बताएं।
जब मैं बॉम्बे गई थी तो उस वक्त मैं एक ऑटो रिक्शा से गुजर रही थी अमिताभ बच्चन जी के घर के बाहर से।
जी।
तब मेरे पास कोई भी फिल्म्स नहीं थी, पर पता नहीं मेरे मन में क्या आया, क्या इरादा आया, इस तरीके की इंसान मैं हूँ। मैं बस उनके घर के सामने उतरी और मैंने अपने मन में कहा कि मैं यहाँ पे लाइन लगाने के लिए नहीं आई हूँ, जो उनका फेमस डायलॉग खुद का है।
जी।
मेरी जो पहली फिल्म है ना वो आपके साथ होगी, ये बोला, अपने मन में बोला।
जी।
वापस ऑटो में बैठी, घर जाके सो गई, ठीक है, और इस बात को मैं भूल भी गई। लेकिन उसके बाद में मुझे जेम्स पिक्चर मिली, राम गोपाल वर्मा जी ने मुझे जेम्स दिया। फिर उन्होंने एक दिन मुझे अचानक बुलाया और कहा कि okay star, would you like to work with superstar? मैंने कहा who is superstar? He said mister Amitabh Bachchan. तो I had no words, मैंने कहा यस, कौन सी फिल्म? कहा कि सरकार। बोला ओके, आप उसमें it is a guest appearance, would you like to do? मैंने कहा हाँ क्यों नहीं, अगर एक सीन भी अगर है अमिताभ बच्चन के जी के साथ में, मैं करना चाहूँगी।
हम्म। जी।
और uh, मुझे याद है जब मैं सेट पे बैठी थी, मैं पूरा रेडी होके बैठी हुई थी और सर आ रहे थे अमित जी।
तो जैसे कोई इंसान कोमा में चला जाता होगा कि बहुत सारे कैमरेज है, बहुत सारे लोग हैं, बट ना सुनाई दे रहा है ना दिखाई दे रहा है, डायरेक्टर की भी आवाज़ मुझे सुनाई नहीं दे रही है, बस उनकी शक्ल दिख रही है and he is coming, and जितना पास आ रहे हैं उतना मेरा <laughs> जो दिमाग है वो शायद और गायब हो रहा है।
जी।
So I have that beautiful memory in my life कि he came and he just directly puts his hand on my head. वहीं से वो गोविंदा गोविंदा सॉन्ग भी चालू होती है, उनका ब्लेसिंग्स भी मिला मुझे उसी शॉट के रूप में। तो और जो मैंने कहा था कि मेरी पहली फिल्म आपके साथ होगी, एक्चुअली मेरी पहली फिल्म जो हिंदी में रिलीज़ हुई वो सरकार थी, जबकि जेम्स मुझे मिली थी, लेकिन तो ये जो है फिर मुझे डरना ज़रूरी है, दूसरी फिल्म मिली उनके साथ, फिर आग में काम किया, बहुत ही ऐसे व्यक्तित्व के साथ में काम करना, उनके आसपास में घूमना और उनको देखना से भी इंसान बहुत कुछ सीखता है। He is very humble, very nice and very kind person.
बिल्कुल। अच्छा मैम, आपसे जानना चाहूँगी, Nisha Foundation की आप फाउंडर और चेयरपर्सन हैं, तो प्लीज़ हमारे दर्शकों को बताएं Nisha Foundation क्या है और ये किस चीज़ के लिए काम करता है?
Nisha Foundation 2016 में हमने स्टेब्लिश किया और जब सबसे पहला कार्यक्रम जो हमने किया था वो ये था कि Football For Nation, उसमें हमारे पास साथ में Bollywood के अभिषेक बच्चन की टीम थी, अभिषेक बच्चन, रणबीर कपूर, उनकी एक टीम बनी हुई है और 40 एमपीज थे यहाँ पे दिल्ली से। उन दोनों के बीच में हमने मैच करवाया था जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में और हमने ये प्रोग्राम किया था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एंड स्वच्छ भारत अभियान। उसी वक्त आ, आ, हमारे प्राइम मिनिस्टर जी ने लॉन्च किया था, तो उसको सपोर्ट करने के लिए और प्रमोट करने के लिए हमने अपनी तरफ से ये काम किया था with association of Ministry of Child and Women Development plus Baba Ramdev ji आए थे एज ए ब्रांड एम्बेसडर, उन्होंने भी फुटबॉल खेला था एमपीज के साथ में एंड अभिषेक बच्चन एंड इनकी जो टीम थी उनके साथ में।
लॉन्च हुआ था। जी। हम्म।
तो बहुत ही अच्छा मैच हुआ था। एक ही मैच में आपने बाबा रामदेव को फुटबॉल खेलते हुए देखा होगा, वो हमारा ही मैच था and it was very successful and to to support the cause of Beti Bachao and Beti Padhao. तो हमारा जो फाउंडेशन है सबसे ज़्यादा काम करती है कि स्पोर्ट्स के लिए एंड एजुकेशन के लिए, because मुझे लगता है और मेरे हस्बैंड और मैं, हम दोनों को हमेशा यही लगता था कि जो स्पोर्ट्स है वो भी एक तरीके का रिलीजन जैसा ही है। अगर आप स्पोर्ट्स के अंदर इन्वॉल्व रहते हैं और तो उसमें आप बहुत सारी बहुत सारे स्कोप है, जैसे कोई फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन, टेंशन, ये आपके आसपास भी नहीं फटकेगी। और फुटबॉल एक ऐसा गेम है जब आपको सोचने का मौका नहीं मिलता है। On the spot there is no time to think, and when you are not thinking at that time you are most happiest person. तभी आप सबसे ज़्यादा खुश रहती है। बोलते हैं ना कि आप जब आप अपने में रहते हैं तब आप सबसे ज़्यादा खुश रहते हैं।
जी।
तो हम लोगों ने स्लम चिल्ड्रंस को, ताकि जो लोग फुटबॉल खेलना चाहते हैं और बहुत अच्छे-अच्छे उनके पास होनहार है, सब कुछ है, लेकिन किसी कारण से वो फुटबॉल नहीं खेल पाते हैं या कोई भी दिक्कत या उनको इनकरेजमेंट की ज़रूरत होती है, मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, तो इस तरीके से हम लोग इन फुटबॉल को काफ़ी प्रमोट करते हैं। Not only football, I would like to say sports. फिर हमने फुटबॉल सीजन टू किया था जिसमें all sixteen colleges, prominent colleges of Delhi, उन सबने हमारे Nisha Foundation में फुटबॉल का एक टूर्नामेंट हुआ था थ्री डेज़ का, जिसमें काफ़ी मिनिस्टर्स आए थे और मेनी मिनिस्टर्स वर प्रेजेंट।
जी।
तो वो किया। उसके बाद में कबड्डी की मैच भी करवाया हमने, तो विलेजेस में जाके भी इंटीरियर जगह पे। Then I shifted to Spain. Spain में मैं रहती थी दो साल के लिए, स्पेन शिफ्ट हो गई थी। तब मैंने वहाँ पर भी यहाँ से रिलीजियस लीडर्स को बुला के पीस कॉन्फ्रेंस करना, world peace conference with organisation of O M P P.
जी।
तो इस तरीके से हमने अलग-अलग कार्यक्रम, पार्लियामेंट में हमारे बहुत कार्यक्रम हुआ है, बहुत ही जैसे बुक लॉन्च करना एंड uh, और एजुकेशन कॉन्क्लेव, एजुकेशन जो डिफ़िकल्ट परिस्थितियों में जो टीचर्स uh, दूसरे बच्चों को, स्लम चिल्ड्रंस को या डिसेबल चिल्ड्रंस को पढ़ाते हैं, उनके लिए हमने काफ़ी प्रमोट करने की हम कोशिश करते हैं। तो इस तरीके से फाउंडेशन में अलग-अलग काम होता रहता है।
अच्छा मैम, आप प्लीज़ ये बताएँ, आपका जो एनजीओ है Nisha Foundation, गवर्नमेंट के कौन-कौन से प्रोजेक्ट को सपोर्ट करता है? इसके साथ ही क्या हम आने वाले समय में Football For Nation के और भी मैचेस देखेंगे या नहीं?
ऑफ कोर्स देखेंगे, बिकॉज हमने फुटबॉल तीन हमारे फुटबॉल सीजन थ्री तक हो चुका है। Now I will be planning, थोड़ा सा हमारा ब्रेक इसलिए आ गया बिकॉज फुटबॉल जो है ये सबसे ज़्यादा, ये जो इरादा है ये मेरे हस्बैंड का ही किया हुआ था, बट कोरोना के टाइम में भी हम लोग बहुत काम कर रहे थे। Around one lakh people were getting food from our foundation and getting benefit of other things whatever was required.
ji.
But unfortunately मेरे हस्बैंड कोरोना के शिकार हो गए और वो हमको छोड़ के चले गए।
तो उसके कारण फुटबॉल को दोबारा से मैं रिवाइव करके उसको आगे लेके चल रही हूँ। उसके बाद में मैंने कुछ प्रोग्राम्स किया है और अभी फुटबॉल को वापस हम लोग प्लान कर रहे हैं, तो फुटबॉल तो मेरे हस्बैंड के नाम पे चलता रहेगा।
जी। जी बिल्कुल। अच्छा मैम, हमारे देश के प्रेसिडेंट श्री रामनाथ कोविंद जी ने आपकी जो बुक थी कॉफ़ी टेबल, उसको लॉन्च किया, तो प्लीज़ हमारे दर्शकों को अपनी बुक के बारे में कुछ थोड़ा सा बताएं।
हाँ, kick for a cause, it was a coffee table book जो कि हमने पिक्टोरियल बुक थी, जो कि हमने Football For Nation जो जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में प्रोग्राम हुआ था, उसको फिर हमने राष्ट्रपति भवन में गए हम, और ये मेरा सौभाग्य है कि मुझे उनके हाथों से मेरे बुक का लॉन्च हुआ। और उसी वक्त हमारा एजुकेशन कॉन्क्लेव भी हो रहा था, तो उन्होंने बहुत सभी टीचर्स के लिए हमारे माध्यम से संदेश भी भेजा था। And we even got 23 letters of different uh, governors of uh, our India. तो मुझे uh, बहुत ही ज़्यादा खुशकिस्मती है कि बट ये सब चीज़ें बहुत ही ज़्यादा आसानी से इसलिए हो जाया करती थी बिकॉज़ मेरे हस्बैंड जो थे बहुत डायनामिक थे। He used to do all this things, तो uh, इसलिए सारा क्रेडिट जो है इस जितना भी अभी सब कुछ हुआ है वो तो उन्हीं को जाता है।
बिल्कुल। अच्छा मैम, आपसे जानना चाहूँगी कि Nisha Foundation की तरफ से आप क्या कहना चाहेंगी सभी महिलाओं और बच्चियों के लिए?
मैं यही कहना चाहूँगी कि इस दुनिया में आप जो चाहे सब कुछ कर सकते हैं और ये सच है, लेकिन तब कर सकते हैं जब आप अपने लिए खुद बोले। हम हमेशा वेट करते हैं कि आप मेरा साथ दे, आप मेरा साथ दे, लेकिन आप मेरा साथ तभी देंगे जब मैं अपना स्वयं का साथ खुद दूंगी। तो स्वयं के लिए प्लीज़ स्टैंड फॉर योरसेल्फ। जो चीज़ आपको पसंद है वो आप करिए। इसका अर्थ ये नहीं है कि आप कुछ भी करिए या मर्यादा नहीं, मर्यादा में रहते हुए भी इंसान अपने सारे इरादे, सारी भावनाएं सभी से, अपने आसपास के सभी लोगों से हाँ करवा सकते हैं और उसकी भाषा है प्रेम की। और मुझे लगता है जो महिला है उन वो बनी है ये शब्द का परिभाषा को समझाने के लिए या स्प्रेड करने के लिए। So more you love, everything becomes easy in your life.
तो मैम आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़े रहने के लिए।
Thank you.
तो ये थी Bollywood की फेमस एक्ट्रेस Priyanka Kothari, जिन्होंने अहम मुद्दों को लेकर हमसे बात की और हम आशा करते हैं कि इनकी जो एनजीओ है Nisha Foundation, वो और भी ज़्यादा आगे बढ़े और सक्सेस हासिल करे। इस खास एपिसोड में केवल इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।